नमस्ते दोस्तों, वेलकम तु फिल्मी क्लिप्स, दे पॉड्कास्ट वेर वी टॉक अबाउट आउल थिंग्स रिलेटेड तु फिल्मेकिंग, आज हम बाग करेंगे की एक मुवी को डायरेक्ट कैसे करें, मुवी डायरेक्शन एक बहुत ही क्रियेटिव और चालेंजिंग काम है, जिसमें आपको अपनी स्टोरी को स्क्रीन पर लाना होता है, लेकिन इसके लिए आपको कुछ बेसिक स्टेप्स फॉलो करने होंगे, जो हम आपको इस पॉड्कास्ट में बताएंगे. स्क्रिप्ट आपकी मुवी का बैकबोन है, जो आपको क्यारेक्टर्स, प्लॉट, डायलॉग्स और सीन्स की डिटेल्स बताती है, आप अपनी स्क्रिप्ट खुद लिख सकते हैं, या किसी प्रोफेशनल राइटर से हाया कर सकते हैं, या फिर आप किसी एक्जिस्टिंग नॉविल, प्ले या स्टोरी को अडाप्ट कर सकते हैं, लेकिन स्क्रिप्ट लिखते या चूज करते वक्त ध्यान रखे कि वो आपके जोना, बजट और ओडियन्स के हिसाब से हो, स्टेप टू, अपनी क्रू और कास्ट हाया करें, क्रू में आपको सिनेमाटोग्राफर, ए divertor, sound designer, production designer, costume designer, make-up artist, etc. की जरूरत होगी, कास्ट में आपको आक्टर्स चुन्ने होंगे जो आपके कैरेक्टर्स को पोट्रे करेंगे क्रू और कास्ट हाय करते वक्त ध्यान रखे कि वो आपके विजिन को समझे और रिस्पेक्ट करें और आप उनके साथ अच्छी तरह कम्यूनिकेट कर सके Step 3, अपने locations scout करे और shooting schedule बनाए Locations आपकी movie का mood और atmosphere set करते हैं, इसलिए आपको उन्हें carefully select करना है आप real locations पर shoot कर सकते हैं या studio में sets बनवा सकते हैं Shooting schedule आपको बताता है कि कौन सा scene कब और कहा shoot होगा और कितना time लगेगा Shooting schedule बनते वक्त ध्यान रखे कि आप अपने budget और deadline के अंदर रहें Step 4, अपनी movie shoot करे Shooting phase में आपको अपनी crew और cast को direct करना है और उन्हें instructions देना है कि कौन सा shot कैसे लेना है आपको अपने script को follow करना है लेकिन अगर जरूरत हो तो थोड़ा improvise भी कर सकते हैं Shooting phase में आपको flexible और patient रहना है क्योंकि आपको कई challenges का सामना करना पर सकता है Step 5, अपनी movie edit करे Editing phase में आपको अपने shots को cut, trim, arrange और polish करना है ताकि आपकी movie smooth और coherent लगे आपको अपने sound effects, music, voice over और special effects भी add करना है Editing phase में आपको अपनी movie को critically देखना है और जो भी flaws हो उन्हें fix करना है Step 6, अपनी movie release करे Release phase में आपको अपनी movie को audience तक पहुँचना है आपको अपनी movie का trailer, poster और social media campaign भी launch करना है आपको अपनी movie को film festivals में submit कर सकते हैं या online platforms पर distribute कर सकते हैं Release phase में आपको अपनी movie का feedback लेना है और उससे सीखना है तो ये थे कुछ basic steps जो आपको एक movie को direct करने में help करेंगे उमीद है कि आपको ये podcast पसंद आया होगा अगर आपको और भी tips या suggestions चाहिए तो हमें comment section में जरूर बताएं और हाँ, हमारा podcast subscribe करके support जरूर करें Thank you for listening and stay tuned for more episodes of filmy clips podcast Bye करेंगे